हेलो एवरीवन, नमस्कार साथियों। इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं क्लास ट्वेल्थ हिस्ट्री के कुछ ऐसे चुनिंदे सवालों को जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए बड़े ही अत्यंत महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा। इस वीडियो में आपको शॉर्ट टाइप क्वेश्चन कराने जा रहा हूं मेरे दोस्त। टोटल हम लोग तीस प्रश्नों को करेंगे। देखिए, पहला प्रश्न आपके समक्ष है, बड़ा लाजवाब सा प्रश्न है, आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट भी रहेगा, तो बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा। प्रश्न क्या कहता है कि भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई, इसका पहला निदेशक कौन था। सिंपल सा बात है, मैंने शुरू में बोला आपको कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस है, इट मींस दैट कि दो नंबर का है, ठीक है, तो दो नंबर का है और दो प्रश्न भी इसमें है। तो देखिए, भारत में पूछ रहा है कि पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई थी, तो भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई, अठारह सौ इकसठ ईस्वी में। तो बस सिंपल उसको लिख देना है कि अठारह सौ इकसठ ईस्वी में भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई थी, क्लियर। और दूसरा इसी में सवाल आपसे क्या पूछा है कि इसका पहला निदेशक डायरेक्टर कौन था। तो देखिए, भारत में जब पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई, आपको पता होगा सर विलियम जोन्स ने जब कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना करी थी, उसके बाद से ही अपने यहाँ भारत में क्या हुआ था, पुरातत्व विषय पे खोज करने का कार्य शुरू हुआ था, ठीक है, मतलब इसमें लोगों की लालसा जगी थी। तो कहता है कि इसका पहला निदेशक जो है वो कौन बनाए गए थे, तो कनिंघम महोदय को इसका पहला डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया था। और अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में, याद रखिएगा, अठारह सौ इकसठ में तो हमारे यहाँ पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई, लेकिन अठारह सौ बहत्तर ईस्वी से हमारे यहाँ क्या हुआ, पुरातत्व विषय पे खोज करने का कार्य शुरू हुआ था, क्लियर। तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है, लाजवाब सा है। नेक्स्ट देखिएगा, अगला प्रश्न जो है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट फेमस सा प्रश्न है मेरे दोस्त। प्रश्न कहता है कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार बताइए, यानी कि हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार था वो कहां से कहां तक था। सिंपल सा टर्म्स मैं आपको ऐसे समझा देता हूं, आप ऐसे समझिए। हड़प्पा सभ्यता के विस्तार की बात की जा रही है तो आप इस तरह से समझ लीजिए। हड़प्पा सभ्यता के विस्तार के बारे में ऊपर तो आपको पता है क्या है, नॉर्थ में क्या है, नॉर्थ में आपका जम्मू कश्मीर है, तो जम्मू के मांडा, ठीक ना, जम्मू का मांडा। नीचे आपके साउथ में महाराष्ट्र हो गया, तो साउथ में महाराष्ट्र का दैमाबाद, दैमाबाद। और इधर में आप देख लीजिए, इधर में, इधर की बात करें हम लोग तो यूपी में आपका कौन है, आलमगीरपुर। इधर में यूपी ना, आलमगीरपुर। तो ऐसे आप समझ लीजिए बस केवल। और इधर में आपका ये बलूचिस्तान का क्या बजा, सुतकांगे डोर, तो सुतकांगे डोर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सुतकांगे डोर। तो यहाँ ये इसका चौहद्दी हुआ। और देखिए, देखने से आपको क्या नजर आ रहा है, देखने से सिंपल सा बात याद रखिएगा। देखिए, पूरब से पश्चिम की ओर आप जाइएगा तो देखिएगा कि इसका क्या आपको ज्यादा बड़ा नजर आ रहा है। इट मीन्स दैट यहाँ पे देखिए बड़ा था भी, ये 1600 किलोमीटर में फैला हुआ है, विस्तार ही ना पूछ रहा है। और इधर से उधर नॉर्थ से साउथ देखेंगे तो 1100 किलोमीटर आपके बुक में दिखाया है, बताया है, ठीक है। तो 1100 किलोमीटर इसके हम लोग क्षेत्र मतलब इसका किस प्रकार का आकार है, आकार भी कभी कभी पूछ देता है, तो ध्यान दीजिए। देखिए ये त्रिभुजाकार शेप बनाता है, क्लियर। ये कैसा शेप बनाता है, ये त्रिभुजाकार शेप अपना क्या करता है, तो बनाता है, क्लियर ना। तो ये भी कभी-कभी आपके एग्जामिनेशन में ऐसे प्रश्न पूछ देता है। कभी-कभी आपसे ये पूछ देता है कि बताइए भारत में इसके जो स्थल है वो कौन-कौन से स्थल, मतलब किस-किस राज्य में जो है हड़प्पा का स्थल देखा गया है। तो देखिए सिंपल सा, ऊपर में आपका क्या है, ऊपर में आपका जम्मू है, ठीक है, जम्मू के नीचे पंजाब, ऐसे याद कर लीजिए, पंजाब के नीचे हरियाणा, और हरियाणा के जस्ट अगर आप इस साइड में जाइएगा तो यूपी आपका हो गया, इस साइड में जाइएगा तो आपका गुजरात, गुजरात के नीचे राजस्थान, और राजस्थान के नीचे बताइए अभी ना हम लोग पढ़े महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र। तो टोटल आपके कितने राज्य हुए? टोटल आपके सात राज्य। क्लियर? एक दो तीन चार पांच छह सात। तो ऐसे याद कर लिए, जम्मू, जम्मू के नीचे पंजाब, पंजाब हरियाणा, हरियाणा के बाद इधर साइड में गुजरात, उधर क्या हो गया यूपी आपका हो गया। तो ऐसे भी प्रश्न आपसे पूछता है। देखिए इसके टोटल अगर हम लोग क्षेत्रफल की बात करें तो टोटल इसका क्षेत्रफल जो है, देखिए यहाँ पे सारा चीज लिखा हुआ है, बारह निन्यानवे छह सौ वर्ग किलोमीटर। देखिए प्रश्न क्या पूछा था, हड़प्पा सभ्यता का विस्तार बताइए। तो अगर आपको ये याद है ना ये वाला, तो आप आसानी से इसको लिख सकते हैं। बस इसी को यहाँ पे लिखा गया है कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार अकॉर्डिंग टू your book है, जम्मू कश्मीर से उत्तर में जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर से लेकर दक्षिण में नर्मदा न, न, जो महाराष्ट्र आपका हुआ के तट तक, और पश्चिम में बलूचिस्तान, और मकरान समुद्र तट से लेकर उत्तर पूर्व में मेरठ जो आपका यूपी आपको मैंने आपको बताया तक है। इसका इसका टोटल क्षेत्रफल अगर हम लोग देख लें तो बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर, और कहा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार उत्तर से दक्षिण तक ग्यारह सौ और पूरब से पश्चिम तक सोलह सौ। बताए ना, इधर देखिए सोलह सौ और ग्यारह सौ किलोमीटर। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। कहीं कहीं आप देखिएगा बारह सौ भी कहीं कहीं दे देता है, लेकिन आपके बुक में सोलह सौ ग्यारह सौ दिया था, इसीलिए मैंने आपको इतना बताया। क्लियर है कंसेप्ट? तो ये आप लोग ध्यान में रखिए। कैसी सभ्यता थी? तो त्रिभुजाकार सभ्यता थी। कौन कौन से राज्य आपके आते हैं ये भी आप ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखिएगा, तीसरा नंबर प्रश्न कहता है कि विशाल स्नानागार की दो विशेषताएं बताइए। ये भी आपके हड़प्पा सभ्यता का ही प्रश्न है। प्रश्न पूछा है विशाल स्नानागार के बारे में। तो देखिए विशाल स्नानागार की दो विशेषताएं आपकी क्या थी? देखिए मोहनजोदड़ो का जो विशाल स्नानागार था, इसका जनरली यूज कब किया जाता था? इसका यूज जो था वो किया जाता था धार्मिक अवसरों पर प्रयोग किया जाता था, या इसके साथ सीढ़ियां, कपड़े बदलने के कमरे, कुआं भी बना हुआ था, गंदे पानी की निकास की गहरी और चौड़ी नालियां थी। तो एक विशेषता तो ये था कि इसको धार्मिक कार्यों पे यूज किया जाता था, धार्मिक अनुष्ठानों पे जब कोई अनुष्ठान होता था उस समय यूज किया जाता था। दूसरी विशेषता यह थी कि जब ये जो स्नानागार था, सिंपल सा स्नानागार मतलब देखिए ना, बाथ है, है ना, बाथ मतलब नहाने का जगह, तो वही है। इसके साथ सीढ़ियां थी, कपड़े बदलने के लिए कमरे बनाए गए थे, कुआं भी बना हुआ था, गंदे पानी को निकासी के लिए भी गहरी और चौड़ी नालियां बनाई गई थी। तो ये बात यहाँ पर कही जाती है। स्नानागार की दो विशेषताएं आपसे पूछी थी, सिंपल सा प्रश्न है। चौथा सवाल देखिए कि प्राचीन भारत के दो महाकाव्यों के नाम बताइए। दो महाकाव्य आपके कौन कौन है? तो प्राचीन भारत के दो महाकाव्य रामायण और महाभारत, बहुत ही इंपॉर्टेंट। और यहां से आपके एग्जाम में बहुत सवाल बनता है रामायण महाभारत से। या बताइए रामायण की रचना किसने की, महाभारत की रचना किसने की, महाभारत कितने दिनों तक चला, इसका जो युद्ध था, महाभारत जो है किस भाषा में रचित है, संस्कृत में, तो ये सब ध्यान में रखिएगा। तो दो महाकाव्य आपके, रामायण और महाभारत। वेदों की संख्या भी पूछ देता है आपसे, तो वेदों की संख्या कितनी है, तो चार है। वेदांग कितने हैं आपके, तो वेदांग आपके छह हैं, ये सब याद रखिएगा। पुराणों की संख्या, तो पुराण आपके अठारह हैं, अठारह पुराण। उपनिषद आपके 108 है, तो ये सब आप ध्यान में रखिएगा। अगला देखिए त्रिपिटक क्या है, तो जनरली इसका संबंध जो है ना, त्रिपिटक का संबंध बौद्ध धर्म से है। और देखिए इसका नाम में आंसर छुपा हुआ है, त्रि का मतलब होता है तीन, और पिटक का मतलब होता है पिटारा, या आप कह सकते हैं टोकरी, पिटारा या आप कह सकते हैं टोकरी। क्लियर। तो देखिए व्हाट इज त्रिपिटक, तो त्रिपिटक बौद्ध धर्म के पाली भाषा में लिखित प्रमुख ग्रंथ है। किस किस धर्म का है, तो बौद्ध धर्म का है, ठीक है। किस भाषा में है, पाली भाषा में है। और त्रिपिटक का शाब्दिक अर्थ होता है तीन पिटारियां, जिसमें आपका देखिए पहला तो आपका होता है सूत पिटक, सूत पिटक आप पढ़ें, फिर दूसरा आपका विनय पिटक हो जाता है, और तीसरा जो आपका हो जाता है अभिधम्म पिटक, ठीक है, तीसरा आपका हो जाता है अभिधम्म पिटक। तो ये तीनों याद रखिएगा। तो यह बौद्ध धर्म का प्राचीनतम ग्रंथ है जिसमें भगवान बुद्ध के उपदेश संग्रहित है, ठीक है। इस त्रिपिटक में क्या है, भगवान बुद्ध के उपदेश संग्रहित हैं। अगला सवाल आप देखिएगा, अभिलेख किसे कहते हैं, अभिलेख से आप क्या समझते हैं, ये सवाल आपसे पूछा है, व्हाट इज कॉल्ड इंस्क्रिप्शन. तो अभिलेख देखिए जनरली उन लेखों को कहा जाता है जो, मतलब अभिलेख का मतलब होता है एक प्रकार का लेख है जो पूरा पुरान पुराने इतिहास में, प्राचीन इतिहास में ताम्रपत्र पे, धातु पे, पत्थर पे जो शासक द्वारा लिखवाया गया कोई भी लेख था ना, उसी को अभिलेख कहा गया। तो अभिलेख जो है वो प्राचीन इतिहास की हमें जानकारी देता है, वहाँ की धार्मिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, इन सभी के बारे में हमें क्या होती है, इससे जानकारियां प्राप्त होती है। तो वही कहता है अभिलेख उन लेखों को कहा जाता है जो स्तंभों, चट्टानों, गुफाओं, ताम्रपत्रों और पत्थरों की चौड़ी पट्टियों पर खुदे तत्कालीन शासकों के शासन का सामाजिक, राजनैतिक, आर्थिक व धार्मिक चित्र खींचते हैं। क्लियर कंसेप्ट। आगे देखिएगा, अगला सवाल है सेलुकस कौन था, उसका संक्षिप्त परिचय दें। तो सेलुकस आपको पता है, आपने नाम सुना होगा किसके बारे में, तो आपने सिकंदर का नाम सुना होगा जो कि मकदूनिया का शासक था। तो सिकंदर, सेलुकस जो था ना, वो सिकंदर का ही प्रमुख सेनापति था और उसका पूरा नाम था सेलुकस निकेटर। और हमारे यहाँ चंद्रगुप्त मौर्य से सेलुकस ने लड़ाई भी किया था और पराजित भी हुआ। पराजित होने के बाद अपना जो यहाँ पर यात्री जो उसका था, कह सकते हैं उसका जो दूत था, उसको क्या किया था, यहीं पे मेगास्थनीज को छोड़कर चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में चला गया था। बस उसी बात को तो लिख देना है। सेलुकस सिकंदर का सबसे प्रमुख सेनापतियों में से एक था, जो सिकंदर की मृत्यु के बाद सिकंदर द्वारा जीते हुए भारतीय और ईरानी प्रदेशों का उत्तराधिकारी बना। मौर्य शासक चंद्रगुप्त से पराजित होने के बाद सेलुकस को काबुल, कंधार, गंधार और हेरात और बलूचिस्तान के कुछ भाग उसे दे देने पड़े और सेलुकस ने ही मेगास्थनीज को राजदूत बनाकर चंद्रगुप्त मौर्य के पास भेजा था। तो सेलुकस कौन था? सेलुकस सिकंदर का राजदूत था।
इसका राजदूत कौन था? ये मेगास्थनीज था। सेल्यूकस किससे लड़ाई किया था? तो सेल्यूकस लड़ाई किया हमारे यहाँ चंद्रगुप्त मौर्य से, पराजित भी हुआ। तो ये सब ध्यान में रखिएगा। आठवां देखिए कि श्रीमद् भागवत गीता में कितने अध्याय हैं और कितने श्लोक हैं। तो अध्यायों की संख्या 18, श्लोक आपके टोटल 700, ठीक है, तो ये ध्यान में रखिएगा। अगला देखिए, गोत्र शब्द से आप क्या समझते हैं? तो गोत्र का मतलब होता है ऋषियों की वंश परंपरा। जैसे आप लगाते होंगे, आपने सुना होगा किसी किसी के नाम में कश्यप लगता है, कोई कोई अपने नाम में भारद्वाज लगाता है, है ना जी। तो ये सब क्या है, हर एक जातियों में क्या होते हैं, सेम गोत्र होते हैं लगभग, हर एक जाति में होता है। आपने देखा होगा हर जाति में कश्यप कोई लगाएगा, कोई भारद्वाज लगाएगा, तो ये क्या है, उनके वंशज माने जाते हैं, उन ऋषियों के वंशज मानते हैं। आज जनरली हिंदू धर्म में क्या होता है, जाति कैसा भी हो लेकिन एक गोत्र से दूसरे गोत्र में शादी किया जाता है, एक गोत्र से एक गोत्र में नहीं होता है, क्योंकि भाई बहन मान लिया जाता है। क्लियर? तो ऐसा होता है। गोत्र शब्द से आप क्या समझते हैं? तो ऋषियों की वंश परंपरा को गोत्र कहा जाता है। अगला देखिएगा, वैदिक काल में आश्रम व्यवस्था से क्या तात्पर्य है? तो आश्रम व्यवस्था क्या था वैदिक काल में? तो आश्रम व्यवस्था के तहत मानव जीवन काल को चार अवधियों में विभाजित किया गया था। प्रत्येक अवधि का लक्ष्य व्यक्ति की पूर्ति और विकास था। ब्रह्मचर्य था छात्र जीवन, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ जीवन, वानप्रस्थ था और आपका संन्यासी जीवन था। इन्हीं चार जीवन में कहा गया कि पूरा जीवन क्या होता है, लोगों का खत्म हो जाता है। और प्रत्येक अवधि का कुछ न कुछ लक्ष्य बनाया गया था कि ब्रह्मचर्य है तो छात्र जीवन, गृहस्थ है तो गृहस्थ वाला जीवन, वानप्रस्थ सेवानिवृत्ति का जीवन, नवनीकृत जीवन, या आपको संन्यास लिए तो नवनीकृत जीवन, इसमें बांटा गया था आश्रम व्यवस्था के तहत। जैन धर्म के पांच सिद्धांत आपसे पूछे गए हैं कि कौन कौन से पांच सिद्धांत थे। तो जैन धर्म के पांच सिद्धांत वही ब्रह्मचर्य हो गया आपका, अपरिग्रह हो गया, अस्तेय हो गया, और भी अहिंसा हो गया, सत्य हो गया, झूठ ना बोलना, अहिंसा हो गया, आप देखिए अपरिग्रह हो गया, संपत्ति का संचय न करना, ब्रह्मचर्य हो गया। तो याद रखिएगा जैन धर्म। और यही ना है पार्श्वनाथ के सिद्धांतों में नया सिद्धांत ब्रह्मचर्य को जोड़ा गया था, जैन धर्म से इन्हें संबंधित है। बुद्ध द्वारा प्रतिपादित अष्टांगिक मार्ग कौन थे? तो नाम इसका याद रख लीजिएगा दोस्त, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि, ठीक ना। चलिए, स्तूप क्या होता है जनरली, इसका संबंध किस किस धर्म से है? स्तूप का संबंध, चलिए देखिए, स्तूप जिसका शाब्दिक अर्थ ढेर होता है, बौद्ध धर्म से है ना। एक गोल टीले के आकार की संरचना जिसका प्रयोग पवित्र बौद्ध अवशेषों को रखने के लिए किया जाता था, ठीक है, सिंपल सा टर्म्स है, ये सब क्या समझाएं। आईने अकबरी क्या है? आईने अकबरी में हमें अकबर के टाइम में किसान व्यवस्था के बारे में, खेती व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त होती है, तो वही है आईने अकबरी। अकबर कालीन सोलहवीं सत्रहवीं सदी के कृषि संबंधी इतिहास की जानकारी का एक विश्वसनीय एवं महत्वपूर्ण स्रोत है। इसकी रचना अकबर के ही नवरत्न दरबारी अबुल फजल ने की थी और इसमें अकबर के दरबार उसके प्रशासन के बारे में चर्चा की गई है। दूसरा सवाल है कि यह कितने भागों में विभाजित है? तो आईने अकबरी जो है पांच भागों में विभाजित है। आईने अकबरी के अनुसार भूमि जो था ना वो चार भागों में पढ़ाए हुए हैं। तो आईने अकबरी के अनुसार भूमि चार भागों में, आईने अकबरी जो है आपका पांच भागों में विभाजित है। अकबर के काल में कर निर्धारण की कितनी प्रणालियां थे? तीन प्रणाली, ठीक है, तीन प्रणाली याद रखिए, कौन कौन? बक्सी, गला बक्सी, जब्ती और नस्क।
ये तीन प्रणालियां थी अकबर के टाइम में। नेक्स्ट आप सवाल देख लीजिए 19 नंबर, पा-, 16 नंबर, पानीपत की प्रथम लड़ाई कब और किनके बीच हुई? तो पानीपत की प्रथम लड़ाई 21 अप्रैल 1526 को, दूसरी 1556 को। तो पहली जो हुई थी बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में ये लड़ाई हुई थी। तो ये सब अब क्या समझाना है, इस सब में आपको तो ध्यान रखना होगा ना, कुछ कुछ बातों को आपको समझना होगा, ध्यान रखना होगा, तभी जाकर आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे। बैरम खां कौन था? पानीपत की दूसरी लड़ाई में उसने किससे पराजित किया? तो 1526 में हुआ था ना, तो बैरम खां ने हेमू को पराजित किया था। तो सबसे पहले तो प्रश्न है कि बैरम खां था कौन भाई? तो बैरम खां एक असाधारण सैन्य जनरल था, साधारण नहीं असाधारण, जिन्होंने मुगल सम्राट हुमायूं और उनके बेटे अकबर के लिए सेवा की और उनके राज्य का विस्तार करने में बहुत बड़ा योगदान दिया। बैरम खां ने पानीपत की दूसरी लड़ाई में हेमू को पराजित किया था, ठीक है। बैरम खां ने पानीपत की दूसरी लड़ाई में किसको पराजित किया? हेमू को पराजित किया था। ये कहानी आप ध्यान में रखिएगा। अगला देखिए 18 नंबर सवाल, हम्पी के बारे में आप क्या जानते हैं? हम्पी के बारे में what do you know about Hampi? तो हम्पी जो है विजयनगर साम्राज्य से संबंधित है। अभी वहां पर अब तो केवल खंडहर बचा हुआ है, वही सब बात लिखना है। हम्पी हिंदू राज्य विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित यह नगर अब हम्पी नाम से जाना जाता है और अब केवल खंडहरों के रूप में ही अवशेष है। इन्हें देखने से प्रतीत होता है कि किसी समय में यहाँ एक समृद्धशाली सभ्यता निवास करती होगी। तो हम्पी से आप क्या समझते हैं ये भी ध्यान में रखिएगा। भक्ति आंदोलन क्या था? तो जनरली शंकराचार्य का नाम आपने सुना होगा, भक्ति का प्रसार प्रसार, तो यही भक्ति आंदोलन था। तो सामाजिक धार्मिक सुधारकों द्वारा समाज में विभिन्न तरह से भगवान की भक्ति का प्रचार प्रसार किया गया, इसी को भक्ति आंदोलन कहा गया। सिंपल सा टर्म। सब शॉर्ट क्वेश्चन आज करा रहे हैं, लॉन्ग कराएंगे अगले वीडियो में, अभी सब शॉर्ट करा रहे हैं, सब शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन है, सब दो नंबरिया है। कबीर कौन थे और कबीर शब्द का क्या मतलब होता है? तो कबीर का मतलब होता है महान, और कबीर आपको पता है कि एक संत थे। बस लिख दीजिए कबीर 15वीं सदी के भारतीय रहस्यवादी कवि और संत थे। काम हो गया क्लियर। पूछा गया सब प्रश्न। 21 नंबर है, इब्न बतूता कौन था? एक संक्षिप्त परिचय है। इब्न बतूता मोरक्को का निवासी था, घूमने उमने का बहुत शौक था, इसीलिए इक्कीस साल की उम्र में क्या किया था, यात्रा करने के लिए निकल गया था। यही कहानी लिखना है। देखिए इब्न बतूता अरब यात्री विद्वान तथा लेखक था, जिसका जन्म 24 फरवरी 1304 को उत्तर अफ्रीका के मोरक्को प्रदेश के प्रसिद्ध नगर तांजियर में हुआ था। इसका पूरा नाम मुहम्मद बिन अब्दुल्ला इब्न बतूता था। इब्न बतूता आरंभ से ही बड़ा धर्मानुरागी था। उसे मक्के की यात्रा, हज तथा प्रसिद्ध मुसलमानों का दर्शन करने की बड़ी अभिलाषा थी। इस आकांक्षा को पूरा करने के उद्देश्य से वह केवल 21 साल की आयु में ही यात्रा करने निकल पड़ा। इब्न बतूता मुहम्मद बिन तुगलक के काल में भारत आया था। इब्न बतूता भारत भी आया किसके काल में? मुहम्मद बिन तुगलक के काल में। कितने साल में यात्रा करना शुरू कर दिया? मात्र इक्कीस साल में यात्रा करना क्या कर दिया, शुरू कर दिया। अगला सवाल देखिए, उपनिवेशवाद क्या है, क्या अर्थ है? तो उपनिवेशवाद का मतलब होता है कि किसी समृद्धशाली देश को क्या करना, अपने कब्जे में लेना, वहां की जितने भी संसाधन है उसका क्या करना, दोहन करना, कह सकते हैं आप गुलाम बनाना।
तो किसी समृद्ध एवं शक्तिशाली राष्ट्र द्वारा अपने विभिन्न हितों को साधने के लिए किसी निर्बल किंतु प्राकृतिक संसाधनों से परिपूर्ण राष्ट्र के विभिन्न संसाधनों की शक्ति के बल पर उपभोग करना, ठीक है। कोई राज्य जो है वो अच्छा खासा वहां पे संसाधन है, तो कोई शक्तिशाली देश का क्या वहां पे जाके, जैसे एग्जाम्पल, जस्ट एग्जाम्पल अपना लीजिए, भारत अंग्रेजों का क्या था, अंग्रेजों का उपनिवेशवाद था, क्लियर है। अगला, पूना पैक्ट के बारे में आप क्या जानते हैं, पूना पैक्ट से क्या समझते हैं? तो पूना पैक्ट दलित से संबंधित था। ये जो था ना, ये आपका भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में हस्ताक्षर हुआ था, ये समझौता हुआ था, ध्यान रखिएगा। पूना पैक्ट डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच एक समझौता था। इसमें दलितों को, इनका मेन था जनरली अंबेडकर जी का कहना कि दलितों को हिंदुओं के अंतर्गत ही रखा जाए, उनके लिए अलग से कुछ नहीं किया जाए। महात्मा गांधी दलितों के एकीकरण की प्रक्रिया को धीमी नहीं करना चाहते थे। इस समझौते ने महात्मा गांधी के आमरण अनशन को रोक दिया। पूना समझौता महत्वपूर्ण था क्योंकि महात्मा गांधी हिंदुओं के दलित वर्ग को और कम नहीं करना चाहते थे। पूना पैक्ट ने केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों में दलित वर्गों के लिए आरक्षित सीटें प्रदान की थी। ये कहानी है आपका। देखिए अठारह की क्रांति में असफलताओं के दो कारण। तो पहला तो यही था, अठारह की क्रांति में असफलता एक प्रमुख कारण, पहला संगठन और एकता का अभाव, दूसरा नेतृत्व का अभाव आपका था। अगला देखिएगा, चौल इमारतें क्या थी? तो एक ही स्थान पर अधिक से अधिक लोगों का आवासीय सुविधा उपलब्ध कराने के लिए भारतीय शैली में बनाई गई बहुमंजिला इमारत को चौल इमारत कहते हैं। मतलब जैसे आज के टाइम में फ्लैट बनता है, उसी तरह से ये चौल इमारतें बनाई गई थी। क्लियर। इसमें प्रत्येक मंजिल पर कतार में एक एक कमरे वाले छोटे छोटे आवासीय खंड होते हैं और कमरे के सामने खुला बरामदा या गलियारा होता है। इसका निर्माण घनी आबादी के कारण मुंबई में औपनिवेशिक काल में किया गया था। मुंबई में घनी आबादी था, इसीलिए औपनिवेशिक काल में चौल इमारतें बनाई गई थी। गांधी जी द्वारा चलाए गए चार आंदोलन का उल्लेख करें तो बस चारों आंदोलन का आपको याद रखना है, सब पढ़ाए हुए हैं जी। चंपारण सत्याग्रह के बारे में, असहयोग आंदोलन, नमक सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन। चंपारण सत्याग्रह आपको पता है, फिर इनका असहयोग आंदोलन भी पढ़ाए हुए हैं और नमक सत्याग्रह भी और भारत छोड़ो आंदोलन भी, तो ध्यान में रखिएगा, इसमें कोई ज्यादा लफड़ा है नहीं। स्वराज पार्टी की स्थापना कब और किसने की थी? तो स्वराज पार्टी की स्थापना 1 जनवरी 1923 को देशबंधु चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू, ठीक है, द्वारा किया गया था। मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग किसने और कहां की? तो पाकिस्तान की मांग जो है मोहम्मद अली जिन्ना ने मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में 1940 में की थी। भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को क्यों लागू किया गया? मोस्ट वीवीआई प्रश्न एग्जाम के लिए, तो ध्यान में रखिएगा, क्योंकि देखिए 26 जनवरी 1930 को कांग्रेस ने देश की पूर्ण आजादी का पूर्ण स्वराज का नारा दिया था। इसी के याद में संविधान लागू करने के लिए 26 जनवरी 1950 को इंतजार किया गया और 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। क्योंकि हमारे यहाँ क्या हुआ था, उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर जो अधिवेशन हुआ था उसमें कहा गया था कि 26 जनवरी 1930 को आपको आजाद कर दिया जाएगा, बट ऐसा हुआ नहीं था। लेकिन उसी खुशी में पूरे भारतवासियों ने 26 जनवरी 1930 को ही क्या किया था, अपना पहला स्वतंत्रता दिवस मना लिया था। इसी को यादगार रखते हुए क्या किया गया, तो 26 जनवरी 1950 को अपना संविधान लागू किया गया।
काकोरी कांड क्या था? आपको बिस्मिल्लाह खां का नाम याद होगा, तो ये सब याद रखिएगा। भारतीय क्रांतिकारियों द्वारा 9 अगस्त 1925 को लखनऊ जिले के काकोरी रेलवे स्टेशन पर ट्रेन से सरकारी खजानों को लूटने की घटना को अंजाम दिया गया, जिसे काकोरी कांड काकोरी कांड का नाम दिया गया था। ठीक है, अब आप लोग एक कमेंट सेक्शन में बताइए काकोरी कांड में हमारे यहाँ के कौन कौन से जो आपके क्या कह सकते हैं क्रांतिकारी थे वो शामिल थे। आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिएगा और ये बताइए कि आज का क्लास कैसा लगा आपको। जितने प्रश्न से सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न मैंने कराए हैं दोस्तों, तो I hope कि आप सभी प्रश्नों को बिल्कुल ध्यानपूर्वक सुनेंगे और अपने से भी लिख लिख कर याद करने का प्रयास कीजिए। क्लियर? क्योंकि सब चीज मेरे ऊपर डिपेंड रहेगा तो नहीं होगा, खुद अपने से भी बहुत चीजें करनी होगी आपको। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं हम लोग फिर अपने अगले क्लास में। इसी तरह से मैं आपके लिए सेट लाता रहूंगा और आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़ते रहिए, कम समय में बहुत अच्छे से सेटों को करते चलेंगे। क्लियर? तो तीस प्रश्न किया मैंने, तीस प्रश्न आपके एग्जाम में शॉर्ट पूछे जाते हैं, तो ऐसे ही मैं आपको सेट कराता जाऊंगा शॉर्ट लॉन्ग सबका। तो आप लोग बिल्कुल मजेदार तरीके से पढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।